Hello everyone, welcome to my channel. आज हम veg cutlet बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने आलूओं को उबाल लिया है और उनको मैश कर लिया है। कुछ सब्जियां बारीक बारीक काट ली हैं। सबसे पहले हम एक बर्तन लेंगे, उसमें आलू डाल लेंगे। आलू को हमने हाथों से ही मैश किया है। अब हम इसमें जो सब्जी आपके पास हो वे काट कर इसमें डाल लें। हमने टमाटर, हरी मिर्च, हरा धनिया, अदरक कटा हुआ, प्याज, शिमला मिर्च लाल और पीली और करी पत्ता और कद्दूकस की हुई गाजर को इसमें डाल लिया है। सभी सब्जियों को आप इसमें डाल लें। जो भी सब्जी आपके पास हो उनको आप इसमें डाल लें, या जो आपको पसंद हो वह डाल लें। अब हम इसमें ब्रेड क्रम्स डाल लेंगे। ऊपर से हम इसमें कुछ बेसिक मसाले डालेंगे, जैसे आधा चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच सौंफ पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, टेस्ट के अनुसार नमक। और गरम मसाला, धनिया पाउडर, चाट मसाला या पिसी हुई खटाई डाल लें, या आप नींबू भी इसमें निचोड़ सकते हैं। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। हम इनको हाथों की हेल्प से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इस तरह से अच्छी से मिक्स कर लें। ये सब्जियां आपस में ही बिना पानी डाले अच्छे से मिक्स हो जाएगी। आप इनमें पानी ना डालें और अगर ज़रूरत पड़े तो पानी का छींटा इसमें डाल दें। इस तरह से हमने सभी को मिक्स कर लिया है। मिक्स करके हम कुछ देर के लिए इनको रख देंगे। सभी मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसको थोड़ी देर रखने के बाद एक प्लेट लेंगे और उसमें हम इनको थोड़ा थोड़ा मिश्रण लेकर इस तरह से गोल लड्डू बना ले, या फिर इसको राउंड शेप में भी आप बना सकते हैं। मैं इनको टिक्की शेप में बनाकर तैयार करूँगी। इस तरह से हाथों पर दबाकर इनको टिक्की का आकार दें और बनाकर प्लेट में रख लें।
सभी को हम इसी तरह से बनाकर रखेंगे। एक और हम बना रहे हैं। इस तरह से इसको इतना मिश्रण ले, थोड़ा मिश्रण ले, उसको गोल बनाए, फिर हथेलियों से दबा दे और चारों तरफ से राउंड में अच्छी तरह से उसको शेप दे दे। हमने इनको टिक्की की शेप दी है, आप कोई भी शेप से इनको बना सकते हैं। इस तरह से हमने सभी बनाकर तैयार कर लिए हैं। सभी टिक्की बनकर तैयार हो गई है। अब हम दो चम्मच आटा या मैदा लेंगे, उसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके एक पतला घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। हल्का सा इसमें नमक डाल ले और पानी डालकर इसको पतला घोल बनाकर तैयार कर ले। इस तरह से स्पून की हेल्प से मिलाकर हमने इसको तैयार कर लिया है। इसको एक तरफ रख देंगे। कुछ ब्रेड के क्रम्स लेंगे और टिक्की को पहले हम आटे वाले घोल में डालकर डुबोकर इनको फिर क्रम्स में लपेट कर रखेंगे। इस तरह से हम इनको निकाल कर इस प्लेट में क्रम्स इस पर लगा लेंगे और हाथों से आप इसको करें, स्पून से ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। इस तरह से लगाकर हम हाथों से इसको इस तरह से पूरे पर लपेट कर थोड़ा सा इसको दबा देंगे। इस तरह से सभी को करके एक प्लेट में रख ले और दूसरी तरफ गैस जलाकर उस पर एक कढ़ाई रखकर उसमें ऑयल डाल दे। जब तक हम इनको बनाकर तैयार करेंगे ऑयल गर्म हो जाएगा, फिर हम उसमें इनको तल लेंगे। सभी को हमने इसी तरह से तैयार किया है। अब हम एक कढ़ाई जो हमने रखी थी उसमें ऑयल गर्म हो चुका है, एक एक करके इनको डाल देंगे। जितनी कढ़ाई में अच्छी तरह से आए उतना ही डाले। इसमें कम से कम चार या पाँच ही एक बार में सिकेगी। इसी तरह से हम इनको सेक लेंगे। एक तरफ से सिक जाने के बाद हम इन्हें दूसरी तरफ से पलट कर सेकेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक हम इनको उलट पलट कर सेक लेंगे। सभी को हमने इसमें डाल दिया है। जितनी कढ़ाई में आई है उतनी हमने इसमें डाल ली है। अब थोड़ी देर तक हम एक तरफ से इनको सेकेंगे। जब एक तरफ से सिक जाएगी तब हम इनको पलट लेंगे। अगर आपको मेरी ये veg tikki पसंद आए आप like करें, share करें और channel पर नए हैं तो subscribe करें। आप इन्हें व्रत में बनाने के लिए इसमें जो आप व्रत में खाते हैं वो चीज़ इसमें डालकर इसी तरह से बनकर तैयार हो जाएंगी।
ब्रेड क्रम्स की जगह आप साबूदाने का आटा पीस कर इनमें डाल सकते हैं या कुट्टू का आटा भी इसमें डाल सकते हैं। इस तरह से बनाते हुए हम इनको उलट पलट कर सेकेंगे। आप इसमें जो चीज़ आप नहीं खाते उनको हटा दे, जैसे व्रत में प्याज नहीं खाया जाता तो प्याज निकाल दे, बाकी सब्जियां आप इसमें डाल सकते हैं। इस तरह से हमने इनको उलट पलट कर सेक लिया है। अब हम एक प्लेट में इनको निकाल लेंगे और कढ़ाई में दूसरे डाल देंगे। एक एक करके सबको निकाल लें। ये गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, हमने इनको कढ़ाई में से निकाल लिया है। अब कढ़ाई में हम दूसरे डाल देंगे, उनको भी हम इसी तरह से सेक लेंगे। हमने कढ़ाई में अब दूसरे डालने शुरू कर दिए हैं, इनको भी हम इसी तरह से सेक कर तैयार करेंगे। ये नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसके साथ खट्टी मीठी चटनी आप बना लें और उसके साथ इसको सर्व करें। साथ में गर्मा गर्म चाय भी सर्व करें। इस तरह से हमने दूसरी बार भी इनको डाल दिया है। इनको अच्छे से हम सेक लेंगे। सभी को इसी तरह से सेक कर तैयार कर ले। कुछ पर हम सफ़ेद तिल लगाकर तैयार करेंगे। इन्हीं को हम सफ़ेद तिल में भी लपेट कर रख लेंगे और उनको भी तैयार करेंगे। इनको अच्छे से सेक लें। ये दोनों तरफ से सिक कर तैयार हो गई है। अब हम इनको निकाल लेंगे। जो नहीं सिकी उनको दोबारा से पलट दे। इस तरह से सभी सिक गई हैं, इनको निकाल ले और जिन पर हमने तिल लगा कर तैयार किया था उनको इसमें डाल दे। तिल वाली टिक्की भी बहुत अच्छी लगती है। इस तरह से उलट पलट कर सेके इनको आप बनाकर फ्रिज में भी रख सकते हैं। जब आपकी इच्छा हो तब इनको सेक लें और ये जल्दी बनकर तैयार हो जाती हैं। ये सब घर की चीज़ों से हमने बनाकर तैयार की है। ये सभी चीज़ें घर में मिल जाती हैं। इनके साथ हम खट्टी और मीठी चटनी भी तैयार करेंगे। अब हम इनको एक प्लेट में इस तरह से लगा लेंगे और खट्टी मीठी चटनी रखेंगे। दोनों तरह की टिक्की को हमने इसी प्लेट में रख लिया है। एक तरफ हमने तिल वाली रख ली, दूसरी तरफ हमने सिंपल रख ली है। इस तरह से हमने प्लेट लगाकर तैयार की है। veg tikki बनकर तैयार है सर्व करने के लिए।